हाय एवरीवन, तो आप बच्चों के लिए आरआरबी की तरफ से एक जॉब का अपडेट आया है। आप लोगों को एक Senior Technical Associate की पोजीशन जो है वो निकाली गई है आरआरबी के द्वारा। चलिए इस वीडियो में फटाफट से जानते हैं कि क्या-क्या इसके बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता होनी चाहिए। Let's start with the very basic thing and the most important thing and that is the date. तो यहाँ पे जो डेट है, ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन है वो इलेवेंथ ऑफ अगस्त है और क्लोजिंग डेट जो रहेगी वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त है। अगर आपने यहाँ पे पढ़ा होगा मेरे साथ साथ, तो अगर आपने ध्यान दिया हो, यहाँ पे लिखा हुआ है technical associate on contract basis. तो इस वीडियो में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि कॉन्ट्रैक्ट कितने टाइम का है और क्या-क्या कंडीशंस हैं वो भी देखेंगे, और सिलेक्शन क्या होगा प्रोसीजर वो भी देखेंगे। सबसे पहले समझ लेते हैं कितनी वैकेंसीज हैं। तो दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग के बच्चों के लिए कुल 60 वैकेंसी हैं, इलेक्ट्रिकल वाले बच्चों के लिए 20 वैकेंसी हैं और मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बीटेक मांगा हुआ है जो आपके पास होना चाहिए। Not just BTech, लेकिन इसमें एक चीज और मांगी गई है जो बच्चों के पास होनी चाहिए, and that is the GATE score card. आपके पास 2019 से लेकर के 2023 तक के बीच के किसी भी साल का इंक्लूडिंग 1923 आपके पास स्कोर कार्ड होना चाहिए गेट का। और याद रखिएगा इसमें जो सिलेक्शन या आप कह सकते हो कि क्राइटेरिया लिया गया है, अ, कट ऑफ के लिए, वो लिया गया है आपका रेशियो वन इन वन का, नंबर ऑफ वैकेंसीज के बेसिस पे, राइट। अ, इसके अलावा जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है कि बीटेक है, उसमें कितना स्कोर होना चाहिए या कितना परसेंट होना चाहिए, that is also given as 60%, 55% या फिर एस सी एस टी के लिए 50% जैसा जनरली देखा जाता है। Not just this, इसके अलावा आपके पास एज का भी फैक्टर बताया गया है, 20 से 34 की उम्र के बीच में अगर आप हैं तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। अपार्ट फ्रॉम this relaxation भी है आपका, रिजर्वेशन आपको पता ही है। अब आते हैं हायरिंग प्रोसेस पे दोस्तों। तो हायरिंग प्रोसेस इसका बिल्कुल वैसा ही है जहां पे आप लोगों को, uh, it is done on the basis merit, merit basis पे है गेट स्कोर का। एंड, uh, इसी के अलावा एक चीज़ और जान लीजिए यहाँ पे दोस्त कि आपका जो मेडिकल है इसके बाद सिलेक्शन के बाद मेडिकल प्रोसेस भी चलेगा। अब आते हैं अगली चीज़ पे कि इसका पेमेंट कितने रुपये का है। तो 100 रुपये का इसका फीस रखा गया है आरआरबी के द्वारा, hundred rupees is the fees. Not just this, अब आएंगे हम नेक्स्ट चीज़ पे जो कि होगा सैलरी। तो आपका जो full time contract and the monthly जो आपका रेम्यूनरेशन है या फिर सैलरी है, that depends on कौन से आपके शहर में आपको पोस्टिंग दी जा रही है, उसके अकॉर्डिंग आपका Z class, Y class, X class decide होता है एंड बेस्ड ऑन that ये आपका सैलरी रहने वाला है यहाँ पे। अच्छा, फिर इसके अलावा क्या है सर हमारे पास डेली अलाउंस दिया जाएगा, लीव एंटाइटलमेंट के लिए आप रहोगे, avail journey from headquarter to work place. अब आते हैं ड्यूरेशन पे, जिसका आप सबको इंतजार था कि इस कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब का ड्यूरेशन कितना है। तो ऑफिशियली जो ड्यूरेशन है इसका वो एक साल का है, साफ लिखा हुआ है contract engagement will be for maximum 1 year, या फिर आपकी उस पोजीशन के लिए इन लोगों को आरआरबी वालों को अगर कोई सेलेक्ट करने, अगर कोई परमानेंट बंदा मिल जाता है तो भी आपका जो टर्म है वो फिनिश हो जाएगा, या आप किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए असाइन किए गए हो और उस प्रोजेक्ट को 2 से 3 साल लगते हैं तो हो सकता है आप 2 से 3 साल तक भी रुको, या अगर 3 महीने में प्रोजेक्ट खत्म हो जाता है तो आपको 3 महीने में भी ये लोग छुट्टी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये क्लियरली मेंशन्ड है, मैं आप लोगों को फॉल्स होप ना दे करके एग्जैक्ट जो चीज़ है वो बताना चाहता हूँ। बाकी मेडिकल फिटनेस हो गया, ट्रेनिंग हो गई, एलिजिबिलिटी कंडीशन आपको पता ही है। अप्लाई करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे जाना है और यहाँ पे अप्लाई कर देना है। आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको मिल जाएगी ये वेबसाइट, ठीक है। अभी ये खुल नहीं रही है, लेकिन आप इस पर ट्राई करेंगे तो ये खुल जाएगी, ठीक है। थोड़ी देर पहले हमने ट्राई किया था तो खुल गई थी वेबसाइट, राइट। तो इसी जानकारी के साथ अब विदा लूंगा मैं आप लोगों से। इस सेशन को फटाफट से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।